Hello everyone, welcome to this amazing and awesome platform of Physics Wallah. बहुत बहुत स्वागत है सारे बच्चों का हमारे इस प्यारे से चैनल physics wallah foundation पर। तो कैसे हैं आप सभी बच्चे लोग? How all you are doing? Hopefully आप सभी लोग अच्छे होंगे, you will be happy और खुश भी क्यों ना हो। क्लास टेंथ के एग्जाम्स हम पूरे करके बैठे हैं, पूरे अच्छे तरीके से सारे एग्जाम्स हमने दिए हैं, लेकिन अब इसके साथ आपके लिए एक चीज माइंड में आनी चाहिए, वो ये है कि अब हमें टेंथ के बाद क्या करना है। बहुत सारे बच्चे जो हैं वो आर्ट्स हो सकता है साइंस की तरफ जाएं, बहुत सारे बच्चे हो सकता है कॉमर्स ले लें, बिजनेस अकाउंट्स इकोनॉमिक्स पढ़ना चाहेंगे, बहुत सारे बच्चे आपके आर्ट्स में चले जाएंगे, ठीक है। तो क्लास टेंथ दे दिया, अब यहाँ पर आपकी एक फिक्र आ रही है अंदर से कि अब टेंथ के बाद क्या करना है। टेंथ के बाद बहुत सारे बच्चों को तो अभी माइंड में क्लियर भी नहीं है कि हम कौन सी फील्ड ऑप्ट करें, क्या बनना चाह रहे हैं। तो ये बेटा टाइम है, अभी सोचो आप क्या बनना चाह रहे हैं, आप लाइफ में क्या अचीव करना चाहते हैं। आप डॉक्टर लाइन में जाना चाह रहे हैं, आप टीचिंग लाइन में जाना चाह रहे हैं, आप इंजीनियर बनना चाह रहे हैं, बहुत सारे लाइंस आपके लिए अभी से ओपन है। तो मैं आपको आज के इस सेशन में ये बताऊंगी कि अगर आपका माइंडसेट, अगर आप सोच रहे हैं कि मुझे जज की तरफ जाना है या मुझे Lawyer बनना है, वकील बनना है, तो आपको क्या करना होगा, ठीक है। हो सकता है कई लोगों को पता हो, हो सकता है कई लोगों को नहीं पता है, क्योंकि ये आपकी एक ऐसी स्टेज है कि अभी आप थोड़ा सा डगमगा रहे हैं, अभी आप क्लियर नहीं है कि आप एक्चुअली में कहाँ जाना चाहते हैं, ठीक है। तो आज के सेशन में मैं आपको यही बताऊंगी कि how to become a judge और अ Lawyer. अगर आपने ये सोचा है कि जज बनना है या Lawyer बनना है, वैसे देखो इस एज पर आ, सोच लेते हैं लोग बहुत कुछ, लेकिन आगे जाकर चीज़ें चेंज भी हो जाती हैं। कुछ लोग सोचते कुछ हैं, जाते किसी और फील्ड में, ऐसा भी हो जाता है। तो आज का ये सेशन आपके लिए है कि अगर आपका मन Lawyer या जज की तरफ का है तो उसके लिए क्या-क्या करना होगा, कैसे एग्जाम्स देने होंगे, कौन सा course करना होगा, कौन सा course इंपॉर्टेंट है, ये सारी चीज़ें हैं, ठीक है। लेकिन इससे पहले आपके सवाल जो आपके मन में आ रहा है वो ये है कि भाई क्लास टेंथ हमने कर लिया है, अब टेंथ के बाद क्या, टेंथ के बाद क्या करना है भाई, टेंथ के बाद क्या करना है। तो बेटा मैं आपको बता दूं, चाहे आपको Lawyer की लाइन में जाना हो चाहे जज, जज Lawyer की लाइन में जाना है, तो टेंथ के बाद आप कोई सी भी स्ट्रीम ऑप्ट कर सकते हैं, ठीक है, कोई सी भी स्ट्रीम ऑप्ट कर सकते हो। कोई बार नहीं है कि आपको आर्ट्स ही लेना है, कि आपको साइंस ही लेना है, कि आपको कॉमर्स लेना है। टेंथ के बाद आप कोई भी लाइन ऑप्ट कर लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
आया समझ में? अब टेंथ के बाद आपने कोई भी लाइन ले ली, आर्ट्स है, साइंस है, कॉमर्स है, कुछ भी ले लिया, कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्लास ट्वेल्थ में जब आप आ जाओगे, क्लास ट्वेल्थ में जब आप आ जाओगे तो क्लास ट्वेल्थ के बाद अब आपके सामने जज या Lawyer बनने के लिए दो ऑप्शंस खुल जाते हैं, ठीक है। दो ऑप्शंस बेटा आपके सामने खुल जाएँगे। क्या है पहला ऑप्शन? पहला ऑप्शन ये है, देखो क्लास टेंथ के बाद कोई भी स्ट्रीम ले लो जज Lawyer के लिए, कोई ऐसी बार नहीं है। ट्वेल्थ के बाद दो ऑप्शन आपके सामने आते हैं। एक आपका आता है CLAT, बहुत सारे बच्चों ने नाम सुना भी होगा, कुछ कुछ ने नहीं भी सुना होगा। CLAT क्या होता है आपका? CLAT होता है आपका कॉमन लॉ एडमिशन टेस्ट, ठीक है, ये आपका CLAT होता है। इसमें क्या होता है, इसमें आपको ग्रेजुएशन कराया जाता है, LLB प्लस या you can say it is BA, इसमें आप BA LLB कर सकते हैं, इसमें आप BCom LLB कर सकते हैं, ठीक है, इसमें आप BSc LLB कर सकते हैं, इसमें आप BTech LLB कर सकते हैं। अभी मैं आपको बता रही हूँ क्या है ये सब, ठीक है। ये क्या होता है, ये CLAT जो है ना बेटा आपका, ये पाँच साल का होता है, ये पाँच साल का course है, ग्रेजुएशन वाला course है। इसमें आपको ये BA के साथ LLB कराते हैं, ठीक है। अब LLB ही क्यों भाई, जज बनना है, Lawyer बनना है, तो इसकी जो इम्पोर्टेंट डिग्री है वो होती है आपकी LLB। जब आपके पास LLB की डिग्री आ जाएगी उसके बाद आप एलिजिबल हो जाएँगे वकील बनने के लिए और जज के एग्जाम देने के लिए, समझ रहे हो। तो कुछ सा, बहुत सारे बच्चे जो बिल्कुल श्योर हैं कि हमें, अ, इसमें हमें जज लाइन में ही जाना है, वो बच्चे CLAT में आते हैं भाई, ठीक है। ये पाँच साल का course है। दूसरी लाइन क्या है आपकी? दूसरी लाइन ये है कि आप किसी भी फील्ड से, किसी भी फील्ड से, किसी भी सब्जेक्ट से, किसी भी फील्ड से आप ग्रेजुएशन कर सकते हैं। लाइक आपने बीएससी किया, या आपने बीए किया, या आपने बीकॉम किया, ठीक है, या आपने बीटेक किया, समझ रहे हो। बहुत सारे बच्चे इस लाइन में जाएँगे, बहुत सारे बच्चे ऐसे जाएँगे। ये क्या होता है, ये आपका बीएससी, बीए, बीकॉम, ये आपका तीन साल का course है भाई। बीटेक आपका चार साल का course है। अब क्या होगा, अब क्या करना है, अब इसके बाद क्या करना है Lawyer जज बनने के लिए? देखो Lawyer जज बनने के लिए बीए कर लो, चाहे बीकॉम कर लो, बीए कर लो, चाहे बीएससी कर लो, चाहे बीटेक कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई मैंडेटरी नहीं है कि यही करोगे तो ही होगा। अल्टीमेटली आपको चाहिए LLB की डिग्री, सिंपल सी बात है, ठीक है। तो ये सब करने के बाद भी आपको चाहिए LLB की डिग्री, LLB की डिग्री, ठीक है। और LLB कितने साल का होगा यहाँ पर? तीन साल का होगा भाई।
समझ रहे हो? ये तीन साल का होगा आपका। अब तीन, अगर आपने B A B com B S C करने के बाद LLB किया तो तो आपके लग गए छह साल। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, बीटेक करने के बाद हो सकता है जॉब करते हैं, हो सकता है जॉब नहीं कर रहे, अच्छे कॉलेज से नहीं मिला, दस बारह हजार की नौकरी मिल रही है, तो वो क्या कर रहे हैं, LLB में आ जाते हैं। तो अब क्या होगा, चार साल उसने बीटेक में दिए, तीन साल LLB में दोगे तो ये हो जाएंगे आपके सात साल। ठीक है, हो सकता है बीएससी के बाद LLB ना जाए, कोई जरूरी नहीं है। हो सकता है बीएससी के बाद वो एमएससी कर जाए, बीकॉम के बाद वो एमकॉम कर जाए, बीए के बाद एमए कर ले। कई सारे फील्ड्स ओपन रहते हैं ना, सब में फॉर्म हम भरते हैं, जिसमें नाम आ जाएगा। अगर सब में आ गया तो हमारे पास चॉइस है। आ रहा है समझ में? तो अल्टीमेटली कहने का मतलब ये है कि क्लास ट्वेल्थ के बाद आपके सामने ना बेटा ये दो लाइंस ऑप्शन खुल जाते हैं। या तो आप सिंपल ग्रेजुएशन कर लीजिए या आप CLAT के थ्रू जाइए। जब आप CLAT के थ्रू जा रहे हैं इसका मतलब आपका माइंड बिल्कुल क्लियर है कि आप LLB कर रहे हैं और आपको जज या Lawyer की लाइन पकड़नी है। इसमें क्या है, इसमें कोई ऐसा नहीं है कि LLB के लिए ये सब चीजें जरूरी है, कोई जरूरी नहीं है, कोई जरूरी नहीं है। LLB के लिए आपको ग्रेजुएट होना चाहिए, तीन साल की ग्रेजुएशन वाली डिग्री आपके पास होनी चाहिए, ये जरूरी है LLB के लिए। LLB करा आपने, ठीक है, अब LLB की डिग्री आपको मिल गई, LLB की डिग्री मिल गई आपकी, LLB डिग्री आ गई भाई आपके पास। अब LLB की डिग्री मिलने से आप यहाँ पर अभी Lawyer नहीं बन गए या जज नहीं बन गए, क्या करना होगा, आपको देना होगा एग्जाम। किसका? जज का एग्जाम होता है, ठीक है, जज का एग्जाम होता है, APO assistant prosecution officer, PSUs का एग्जाम होता है, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग, और बैंकिंग सेक्टर में एसओ का एग्जाम होता है, एसओ स्पेशलिस्ट ऑफिसर। ये एपीओ हो गया, पीएसयू हो गया, बैंकिंग सेक्टर का ये आपका एसओ हो गया। ये क्या है? ये आपके बनते हैं गवर्नमेंट वकील, इससे बनते हैं आप लोग, ठीक है। क्या होता है, जैसे बैंकिंग सेक्टर की बात करें, अब बैंक का किसी से विवाद हो गया, वो क्या करेगा, केस कहाँ से लड़ेगा, तो वो अपना एक Lawyer हायर करते हैं, उनका एक Lawyer होता है जो उनकी तरफ से लड़ता है, तो आप उस सेक्टर में जा सकते हैं। पीएसयू पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग में जैसे कि कंपनीज होती हैं, ठीक है, गवर्नमेंट कंपनीज होती हैं, कोई विवाद हो जाता है, हो ही जाता है अक्सर, तो क्या है, अब कंपनी का मालिक तो नहीं जा रहा ना वहां पे, कौन जाएगा, एक Lawyer जो है वो हायर करते हैं, लीगल पर्सन को हायर करते हैं, तो आप इस सेक्टर में जा सकते हैं। एपीओ भी यही होता है और जज आपको पता ही है, ठीक है। तो ये लाइन आपके सामने खुल जाती है। ओके, अब जज के लिए अगर आपने ट्राई किया तो क्या होता है कि जब आप जज का एग्जाम दोगे तो जो आपकी पोस्टिंग मिलती है, और फिर कई पोस्ट इसमें आपको आ, second class, first class, CJM ये करके, मतलब कहने का ये है कि जब आप एग्जाम ये जो दोगे, ये जो आप एग्जाम्स देंगे बेटा, इससे क्या है, इसमें आपका रिटायरमेंट डीजे के पोस्ट पे जाकर हो जाता है। डीजे मतलब डिस्ट्रिक्ट जज। आप अगर एग्जाम्स के थ्रू जाएंगे ये जज वाले एग्जाम के थ्रू जाएंगे तो आपका रिटायरमेंट जो है वो डीजे की पोस्ट पे जाकर हो जाएगा। अच्छा, एक चीज और, हर स्टेट अपना अपना जुडिशियल एग्जाम कंडक्ट कराती है। आईएएस की तरह नहीं है कि ऑल इंडिया एक एग्जाम होता है और रैंकिंग के बेस पर पोस्टिंग मिलती है, नहीं। अगर आपको यूपी में जुडिशियल सर्विसेज, अ, जज बनना है तो आपको यूपी का जुडिशियल सर्विसेज का एग्जाम देना होगा, आपको एमपी में बनना है तो आपको एमपी का देना होगा, ठीक है। UPJS, Uttar Pradesh judicial services, MPJS, Madhya Pradesh judicial services, BJS, Bihar judicial services. मतलब ये है कि हर स्टेट अपना अपना कंडक्ट कराती है, ये ऑल ओवर एग्जाम नहीं होता, ये स्टेट वाइज एग्जाम होता है, ठीक है। अच्छा, ये नहीं हो सकता कि आपने एग्जाम दिया यूपी का और आप सोचे हम बिहार में बन जाएंगे जज, नहीं, यूपी में एग्जाम दिया है तो यूपी में ही बनोगे। आपको अगर एमपी का जज बनना है तो आपको एमपी के जुडिशियल सर्विसेज का एग्जाम देना होगा, ठीक है। तो ये है। और जज में इसमें क्या होता है, आपका रिटायरमेंट जो है ऑलमोस्ट डीजे के पोस्ट पर जाकर हो जाता है, ठीक है। दूसरी लाइन हमारे पास क्या आती है, LLB की डिग्री मिल गई, LLB की डिग्री मिल गई, बहुत सारे लोग क्या करने लग जाते हैं भाई, प्रैक्टिस करने लग जाते हैं, वकालत करने लग जाते हैं। बहुत सारे लोग ऐसा करते हैं, वकालत करते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है LLB की डिग्री मिल गई आपको तो आप वकालत करना शुरू कर देंगे, नहीं, इसके लिए भी एक एग्जाम देना पड़ता है जिसे कहते हैं ऑल इंडिया बार काउंसिल और India bar exam, not council, bar exam. ये एग्जाम आपको पास आउट करना जरूरी है, इसके बाद ही आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। जब ये एग्जाम ऑलमोस्ट क्लियर हो जाएगा तो आप बन जाते हैं एडवोकेट। क्या बन जाएंगे? एडवोकेट बन जाते हैं, ठीक है, ठीक है। अब इसका एक फायदा और मैं आपको बताती हूँ, वो ये है कि मान लो प्रैक्टिस करी, बहुत सारे लोग नहीं जाते जज की तरफ, नहीं जाते, उन्हें वकील बनने का शौक होता है तो वो इधर आ जाते हैं, प्रैक्टिस करते हैं, ये एग्जाम देते हैं, वकील बन गए। अब जब उनकी वकालत की प्रैक्टिस करीब करीब अगर सात साल की हो जाती है, सेवन इयर्स की हो जाती है, तो इस स्टेज पर आकर आप एक एग्जाम और दे सकते हैं जिसे हम कहते हैं H J S, higher judicial services, ठीक है, H J S, higher judicial services. अब इसमें क्या होता है, हायर जुडिशियल सर्विसेज जो भी कैंडिडेट, जो भी बच्चा इसको क्लियर कर लेता है, उसकी जो पहली पोस्टिंग होती है वो डीजे से ही होती है। समझ रहे हो? इसमें आप डीजे में आकर रिटायर हो गए, इसमें आपकी पहली पोस्टिंग ही डीजे में हुई, लेकिन इसमें आपको सेवन इयर्स तक वेट करना है, सेवन इयर्स तक आपको प्रैक्टिस करनी है। बहुत सारे बच्चे नहीं जाते इस लाइन में, भाई फैमिली देखनी है, घर देखना है, शादी करनी है, माँ बाप को देखना है, इतना वेट नहीं हो पाता। कुछ क्या करते हैं कि उनका पैशन होता है, या कुछ से एग्जाम जब नहीं निकल रहा तो भाई वो चले जाते हैं प्रैक्टिस करने, कुछ शौकिया उनका पैशन है वो जाते हैं करने, ठीक है। तो वो उनकी जो एच जे एस का एग्जाम देंगे, हायर जुडिशियल सर्विसेज का जो एग्जाम दिया जाएगा, उसमें जो पहली पोस्टिंग आती है वो आती है डीजे की, डिस्ट्रिक्ट जज। और इसमें क्या होता है, आप यहाँ पर हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट के जज तक भी जा सकते हैं, ठीक है। मतलब ये है कि LLB की डिग्री आपकी होना बहुत ज़रूरी है अगर आपको जज या Lawyer लाइन में जाना है। अच्छा, और एक चीज़ आती है वो ये है कि मान लीजिए आपने ना जज दिया ना आपने प्रैक्टिस करी, आप पढ़ाना चाह रहे हैं, टीचिंग लाइन में जाना चाह रहे हैं, तो आपको क्या करना होगा, LLB के बाद करना होगा LLM। आ रहा है समझ में? LLM करना होगा, फिर LLM के बाद आपको PhD करना होगा, उसके बाद आप प्रोफेसर बनते हैं, ठीक है। तो ये एक, आप कह सकते हैं, यहाँ पर लिख लीजिए कि अगर प्रोफेसर बनना है, ठीक है, प्रोफेसर बनना है अगर आपको प्रोफेसर बनना है तो LLB चाहिए ही चाहिए भाई, LLB की डिग्री आई गई, प्लस LLM चाहिए, प्लस इसके बाद क्या करना पड़ेगा, इसके बाद क्या करना पड़ेगा, इसके बाद आपको करना पड़ेगा PhD। उसके बाद आप बनते हैं असिस्टेंट प्रोफेसर, असिस्टेंट प्रोफेसर, ठीक है, असिस्टेंट प्रोफेसर, ओके। मतलब ये है बेटा कि ये सारी लाइंस आपके लिए ओपन है, अगर आप जज Lawyer की तरफ जाना चाहते हैं, बहुत अच्छी लाइन है, आप जा सकते हैं। जिनका उसमें पैशन है, जिनको बनना है, बहुत डिग्निटी वाली पोस्ट होती है ये भी, ठीक है। तो एग्जाम्स के थ्रू जाएंगे तो आप डीजे पर रिटायर हो जाएंगे, प्रैक्टिस करेंगे तो उसके बाद अगर आपका ये क्लियर होता है तो आप डीजे से स्टार्ट करेंगे और आप सुप्रीम कोर्ट के जज तक जा सकते हैं, ठीक है। सो, और अगर इन दोनों में से कुछ नहीं करना है तो आप फिर आप फिर LLB और LLB के बाद LLM करके PhD करके आप प्रोफेसर भी बन सकते हैं। तो ये सारे ऑप्शंस आपके लिए ओपन है और इन पे आप सोचिए क्या करना चाह रहे हैं, कैसे करना चाह रहे हैं, किस लाइन को ऑप्ट करें, कैसे क्या करना है। अभी से सोचो, बहुत टाइम है। उस वक्त सोचोगे तो हो सकता है चीज़ें और पजल हो जाए, क्लियर रहो माइंड में, ठीक है। तो ये सारी लाइंस आपके लिए ओपन है। सो होपफुली आपको आज का ये सेशन समझ में आया होगा, चीज़ें क्लियर होंगी अगर आपको जज Lawyer की तरफ जाना है। So thank you very much and have a good day.